शहर की पुलिस ने नागपुर से कुख्यात चोरी करने वाले अपराधियों को कुछ ही घंटों में गिरफ्तार किया है। साथ ही बीड़ी दस्ते द्वारा उनके पास से सत्तर हजार पाँच सौ पचास रुपये का माल भी बरामद किया गया।
28 अक्टूबर को शाम साढ़े चार बजे वादी का नाम राजकुमार अशोक राव गौड़कार निवासी शास्त्री वार्ड हिंगनघाट रेलवे फ्लाईओवर से सरकारी अस्पताल चौक की तरफ जा रहा था, जब दो अज्ञात व्यक्तियों ने उसे सड़क पर रोक दिया और उसे चाकू से धमकाया और जबरन 2000 रुपए की नकदी छीन ली, जिसके बाद कई धाराओं के तहत अपराध दर्ज कर जांच की जा रही थी। जैसे ही मामला दर्ज किया गया, हिंगनघाट अपराध प्रतिकरण शाखा के प्रमुख हवलदार शेखर डोंगरे और उनकी टीम हिंगनघाट शहर और आसपास के इलाकों में आरोपियों और उनके द्वारा चोरी किए सामानों के बारे में लगातार खोज कर रही थी। तो मुखबिर द्वारा पता चला कि मामले में जबरन छीन लिए गए चोरी के आरोपी काले मोपेड पर दो लोग नागपुर जा रहे थे। जब पुलिस ने पूछताछ की तो मामले में नकदी दो हजार रुपए थी। आरोपी का नाम रोहित उर्फ रितेश जगन्नाथ डिकाटी, उम्र 19 वर्ष, निवासी सुयोग नगर नियर पटेल नर्सरी अजनी नागपुर और सिमोन एंथोनी फैंसी उम्र 19 वर्ष निवासी सुयोग नगर माता मंदिर अजनी नागपुर के सामने मामले में दोनों आरोपियों से पूछताछ करते हुए उन्हें कहा कि उसी रात के आसपास उन्होंने चाकू के डर से नागपुर के एयरपोर्ट चौक पर कुछ पैसे और सोनी के मोबाइल फोन छीन लिए और जब उनके पास मौजूद मोपेड के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मोपेड चोरी की थी। उसके बारे में शहानिशा की गई तब बेलतरोडी जिला नागपुर में अपराध दर्ज किया है। दोनों आरोपी नागपुर शहर के सराइत अपराधी है। उनके पास से सत्तर हजार पाँच सौ पचास जब्त कर लिया गया। सदर प्रशांत होळकर पुलिस अधीक्षक वर्धा, भीमराव टे उप विभागीय पुलिस अधिकारी हिंगनघाट, पुलिस निरीक्षक भानुदास पिंदुरकर के मार्गदर्शन में बी दस्ते के शेखर डोंगरे, नीलेश तेलरांदे, सचिन घेवंदे, विशाल बंगाले, सचिन भारशंकर, उमेश बेले ने कार्रवाई की है। हिंगनघाट से रवि नौरकर की रिपोर्ट, INBCN news nagpur.